ताइब इटीज का आयूर्वेदिक इलाज शुगर चयाप चय संबंधी बीमारियों का एक समूह है जिसमें लंबे समय तक उच्छरक्ट शरकरा का स्तर होता है उच्छरक्ट शरकरा के लक्षनों में बार-बार पेशाब आना, प्यास लगना और अधिग भूख लगना आधी होते हैं यदि इसका समय पर उपचार न किया जाए तो यह कई जटिलताओं का कारण बन जाता है डाइवेटीज के कारण व्यक्ति का अगनाशय परियाप्त इंसुलिन का उत्पादन नहीं कर पाता है और शरीर की कोशिकाएं इंसुलिन को ठीक प्रकार से प्रतिक्रिया नहीं दे पाती है ग्लूकोस को अन्य कोशिकाउं तक पहुँचाने का काम इंसुलिन का होता है और डाइबिटीज के रोगी के शरीर में इंसुलिन बनना बंदिया कम हो जाता है जिस कारण शरीर में चीनी अथवा ग्लूकोस की मात्रा अधिक हो जाती है यदि उचित खान पान और जीवन शैली के साथ घरेलो एवं आयुरवेदे को पायों का प्रयोग किया जाए तो रक्त में शुगर के स्थर को नियंतरित रखा जा सकता है इस वीडियो में हमने आपको शुगर कम करने के घरेलू उपायों एवं आयुर्वेदे के लाज के बारे में जानकारी दी है मोबाइल व इमेल नोटिफिकेशन के जरिए आयुर्वेदे कुपचार घरेलू नुसके एवं स्वास्थे संबंधी नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और यूट्यूब के बिल आइकॉन को प्रेस करें तायब इटीज का आयुर्वेदिक इलाज तायब गोन कैपसूल शुगर को कम करने का प्रभावशाली आयुर्वेदिक उपचार है यह कैपसूल आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से भरे हुए आते हैं यह जड़ी बूटियां इंसुलिन के स्राव में सुधार करती है और स्वस्थ शरकरा के चयाप चय को बढ़ावा देती है यह आयुर्वेदिक कैपसूल सूर्जा के स्तर में सुधार करते हैं, लगातार प्यास और भूख जैसी समस्याओं को रोपते हैं और स्वस्थ मूत्र उत्पादन को भी बनाए रखते हैं यह जड़ी बूटियां स्वस्थ कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को बनाए रखते हुए उन्हें रुकावटों से मुक्त रखती है यह घाव और चोटों को तेजी से भरने के लिए रखत के ठक्के को बनाए रखते हैं मदुमेह के लिए डायबगोन आयूरवेदिक हर्बल सप्लीमेंट तंत्रिका तंत्र की रख्षा करते हैं और अन्यमिक दिल की धर्कन और दिल की तेज धर्कन को सामान्य अवस्था में लाते हैं यह उच्छ प्रतिरक्षा को बनाए रखने के लिए प्रभावी है डायबगोन कैपसूल सभी उन्र के पुरुशों और महिलाओं के लिए सुरक्षित है और इन्हें बिना किसी चिकित्सीय अनुस्खे के लिए जा सकता है अपने हर्बल स्वभाव के कारण यह लंबे समय तक इस्तेमाल के बाद भी कोई साइड इफेक्ट नहीं दिखाते हैं यह उपाई शरीर में दर्द, पैरों में दर्द, ठकान, अत्यदिक प्यास, बार बार पेशाप करना और सिर्दर्द जैसे मधुमे के दुश प्रभावों का प्रभावी धंग से इलाज करते हैं टायगोल कैपसूल के बारे में अधिक जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें शुगर कम करने के घरेलू उपाई मून के पत्ते इंसुलिन हॉमोन बढ़ाने के साथ साथ शिराओं वधमियों में रख प्रवाह को सुचारू रूप से चलाते हैं शुगर होने पर नीम के पत्तों का ज्यूस पीना फाइदे मंद होता है शुगर को बढ़ने से रोखने के लिए नीम ज्यूस को रोजाना सुबह खाली पेट पीना चाहिए तुलसी तुलसी में मौजूद एंटियोक्सिडेंट शरीर में इंसुलिन जमा करने वाली और छोडने वाली कोशिकाओं को ठीक से काम करने में मदद करते हैं मधुमे लोगी को रोज दो से तीन तुलसी के पत्ते खाली पेट खाने चाहिए इससे शुगर या डाइबिटीज को बढ़ने से रोका जा सकता है मिशकर्श इन घरेली उपायों के साथ यदी डाइबगोन कैपसूल का सेवन किया जाए तो परिनाम बहुत ही अच्छे मिलते हैं डाइबगोन कैपसूल में अत्यदिक प्रभावी और शक्तिशाली जड़ी बूटियों का मिश्रम होता है जैसे सफेद मुसली, जाइफल, शिलाजीत, गिलोए, विदारीकंद, हल्दी, मेथी, करेला, जामुनादी यह जड़ी बूटिया डाइबिटीज को कम करने में अत्यंत फाइदे मन्द है सौ प्रतिशत प्राकृतिक जड़ी बूटियों से निर्मित एक लाख से अधिक संतुष्ट क्राहत संपून भारत में उपलब्ध प्रोड़क्त लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है यदि आप इस तरह की वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को सूशल साइट्स पर शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े और हमारी आने वाली नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए यूट्यूब के बेल आइकॉन को प्रेस करें यूट्यूब करें